जय हिंद दोस्तों, आप का स्वागत है। तो टीजीटी, पीजीटी और पीआरटी कैंडिडेट्स की ओर से बहुत सारे प्रश्न मुझसे पूछे गए हैं और सभी प्रश्न अलग अलग तरीके के हैं। ज़्यादातर प्रश्न आपके रिजल्ट से संबंधित ही हैं, तो रिजल्ट के ऊपर भी चर्चा होगी। उससे पहले कई सारे और भी प्रश्न थे जिनके उत्तर देना थोड़ा सा महत्वपूर्ण है और हो सकता है कि इस प्रकार के प्रश्न आपके मन में भी चल रहे हों, तो उन सभी प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयास किया जाएगा। जो भी हमारे टीजीटी, पीजीटी और पीआरटी कैंडिडेट्स हैं उनके लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। सबसे पहले हम लोग प्रश्न देख लेते हैं, क्या कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें टीजीटी पीजीटी के, तो उनके तरफ से जो प्रश्न आया है कुछ इस प्रकार से था कि बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आए थे कि सर मैं जनरल कैटेगरी से हूँ, ओबीसी कैटेगरी से हूँ और मेरे जो कट ऑफ में कट ऑफ से लगभग पाँच से दस मार्क्स अधिक बन गए हैं और इंटरव्यू भी ठीक ठाक हुआ है, तो सिलेक्शन के कितने परसेंट चांसेस हैं। साथ में टीजीटी पीजीटी के रिजल्ट से संबंधित भी बहुत सारे ढेरों कमेंट मुझे देखने को मिले हैं जो कि इंस्टाग्राम पर और हमारे यूट्यूब चैनल पर देखने को मिलते हैं। साथ में पीआरटी कैंडिडेट्स की बात करें तो पीआरटी कैंडिडेट्स के बहुत सारे कमेंट्स आए हैं और बहुत ऐसी अफवाहें भी चल रही हैं जो कि पीआरटी के कट ऑफ से रिलेटेड है। साथ में इंटरव्यू में कितना सेफ स्कोर होना चाहिए पीआरटी कैंडिडेट्स का और क्या कुछ कह सकते हो कि स्ट्रेटजी होनी चाहिए आपके इंटरव्यू को देख करके। और साथ में पीआरटी के रिजल्ट से संबंधित भी ढेरों प्रश्न आए हैं। ज़्यादातर जो कमेंट्स होते हैं रिजल्ट से संबंधित ही होते हैं और मुझे भी पता कि आप सभी अपने रिजल्ट का बहुत ही बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं टीजीटी पीजीटी कैंडिडेट्स के लिए। तो टीजीटी पीजीटी कैंडिडेट्स की ओर से जो प्रश्न आया था वो ये था कि सर मैं जनरल कैटेगरी से आता हूँ और ओबीसी कैटेगरी से आता हूँ और मेरे जो मार्क्स हैं वो कट ऑफ से लगभग दस या आठ नंबर अधिक बन चुके हैं और मेरा इंटरव्यू भी बहुत अच्छा गया है, कह सकते हो कि एक एवरेज से ठीक ठाक था, ठीक है। तो कितने परसेंट चांसेस हैं सिलेक्शन के? तो देखिए अगर मैं बात करूँ इंटरव्यू को लेकर के, देखिए इंटरव्यू में अगर आपने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, इंटरव्यू एक तरीके से सीधे तौर से आपके सिलेक्शन को इफेक्ट करता है। तो अगर आपके लगभग कट ऑफ से आठ से दस मार्क्स अधिक बन रहे हैं और इंटरव्यू भी आपका अच्छा गया है, तो ये मान के चलिए आपके हंड्रेड वन परसेंट आपके सिलेक्शन होने वाले हैं। इसके लिए कि बिल्कुल भी आपको कन्फ्यूज नहीं होना, ठीक है। अब बात करते हैं टीजीटी पीजीटी कैंडिडेट्स के लिए जो भी अपने रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये ये तो सिंपल सी बात है कि अगर आपने रिटर्न में अच्छा किया है, ठीक है, रिटर्न में बहुत अच्छा कर लिया है और अगर आपके दो या तीन मार्क्स अगर बने हैं, ठीक है। अब उन कैंडिडेट की बात करते हैं जिनके कट ऑफ से केवल दो तीन मार्क्स अच्छे बने हैं और इंटरव्यू उनका बहुत अच्छा नहीं रहा है लेकिन एवरेज रहा है, ठीक है। तो इनके सिलेक्शन के कितने परसेंट चांसेस हैं? ऐसे भी बहुत सारे बच्चे हैं जिनके कट ऑफ से बस केवल एक दो या तीन नंबर ही अधिक हैं और इंटरव्यू बहुत अच्छा नहीं गया लेकिन एवरेज गया है, ठीक है। तो उनके सिलेक्शन की अगर हम बात करें तो, तो सत्तर से अस्सी परसेंट चांसेस हैं कि उनके सिलेक्शन हो सकते हैं। इसको मैंने हंड्रेड परसेंट इसलिए नहीं कहा है क्योंकि रिटर्न में भी यानी कट ऑफ से भी आपके दो ही तीन मार्क्स गए हैं और एवरेज भी बहुत ज़्यादा नहीं गया है, ठीक है। और वैकेंसी इतनी अच्छी है, इतनी भी अधिक नहीं है कि आपके अगर मार्क्स थोड़े से कम भी रह जाते हैं और आप इंटरव्यू में बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाए।
और साथ में ही बात करें PRT कैंडिडेट्स के लिए सेफ स्कोर की, जिससे कि आप अपने इंटरव्यू तक पहुंच सकें, ठीक है। इंटरव्यू के ऊपर आगे डिस्कस करेंगे और साथ में रिजल्ट के ऊपर भी डिस्कस करने वाले हैं। पहले हम PRT कैंडिडेट्स के लिए एक सेफ स्कोर की बात करें जो कि आपके कट ऑफ से रिलेटेड है। तो देखिए PRT कैंडिडेट्स की अगर हम बात करें तो सबसे पहले जनरल कैटेगरी में है। तो जनरल कैटेगरी में अगर हम बात करें तो 120 नंबर, देखिए ये नॉर्मलाइजेशन से पहले का है, समझ में आ रहा है ना, ये नॉर्मलाइजेशन से पहले की बात हो रही है। यानी कि अगर आपके 115 से अधिक नंबर है जनरल कैटेगरी में तो आपको बिल्कुल कुछ भी सोचना नहीं है, अपने इंटरव्यू के प्रिपरेशन में लग जाइए, क्योंकि इंटरव्यू एक दिन में या दो दिन में या दस दिन में प्रिपेयर नहीं हो सकता है, ये पॉसिबल नहीं है। फिर बात करते हैं ओबीसी कैटेगरी के लिए। देखिए ओबीसी कैटेगरी के लिए अगर हम बात करें तो 115 नंबर, समझ में आ रहा है ना, 115 नंबर बिना नॉर्मलाइजेशन के। नॉर्मलाइजेशन नॉर्मलाइजेशन कोई बड़ा फैक्टर नहीं है, समझ में आ रहा है ना, ये तो एक लक का खेल होता है, ठीक है। अब बात करते हैं एससी और एसटी कैटेगरी के लिए। एससी कैटेगरी की बात करें तो 110 नंबर और एसटी कैटेगरी की अगर आपके 100 से ऊपर नंबर है तब बिल्कुल चांसेस हैं कि आपको इंटरव्यू की प्रिपरेशन करना शुरू कर देना चाहिए। नॉर्मलाइजेशन एक बड़ा फैक्टर हो सकता है, लेकिन ये एक किस्मत का खेल होता है, क्योंकि अभी आपको नहीं पता है कि केवीएस किस शिफ्ट को हार्ड मान रहा है, किस शिफ्ट को ईजी मान रहा है और किस हिसाब से वो नॉर्मलाइजेशन करेगा। तो वो एक लक का खेल है। फिलहाल के लिए आपने जो भी किया है वो आप जानते हैं, ठीक है। तो ये आपके कट ऑफ होने वाला है, इससे ज़्यादा नीचे नहीं जाएगा कट ऑफ, इससे ऊपर ही रह सकता है, इससे नीचे नहीं जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं आपके रिजल्ट से रिलेटेड, ठीक है। उससे पहले बात करते हैं इंटरव्यू, ठीक है। रिजल्ट एंड इंटरव्यू दो चीज़ें हैं, दो फैक्टर हैं जो कि बच्चे काफ़ी ज़्यादा बेसब्री से अपने इंतजार करते हैं। सबसे पहले हम इंटरव्यू की बात करें तो इंटरव्यू देखिए TGT PGT कैंडिडेट के हो चुके हैं। इंटरव्यू अगर अच्छा गया है तो ये मान के चलिए कि अगर आपके कम नंबर भी हैं कट ऑफ में तभी आपके चांसेस हैं सिलेक्शन के। अब PRT कैंडिडेट की बात करें तो देखिए टोटल 60 नंबर का इंटरव्यू होने वाला है PRT कैंडिडेट्स का। और बात करें PRT कैंडिडेट के लिए, देखिए अगर कट ऑफ के आपके लगभग, और अगर आप कट ऑफ से लगभग कह सकते हो कि 5 से 6 नंबर या 6 से 7 नंबर अधिक पा जाते हैं, ठीक है, तो इंटरव्यू में थोड़ा सा अच्छा परफॉर्म करके बिल्कुल आप 100% चांस है कि आप सिलेक्शन तक पहुंच सकते हैं। लेकिन अगर आप ये मान के चलते हैं कि आपके कट ऑफ्स में आपके 10 से 12 नंबर अधिक बन गए, लेकिन इंटरव्यू आपका बहुत अच्छा नहीं रहा, तो ये आप 100% में ये नहीं कह सकते कि आपके सिलेक्शन हो जाएंगे, ठीक है। क्योंकि जो, जो इंटरव्यू है वो केवल 5-10 दिन का खेल नहीं होता है, ये कम से कम आपको एक महीने पहले से ही तैयारी शुरू कर देनी है। जो हमारे ब्रिलियंट स्टूडेंट हैं वो पहले से तैयारी कर रहे हैं, किसी भी तरीके से कहीं से भी सोर्स इकट्ठा कर रहे हैं, अपनी तैयारी कर रहे हैं। ज़्यादातर जो आपके इंटरव्यू प्रश्न पूछे जाते हैं आपके साइंस से, मैथ से, और अक्सर आपको एक पोएम जरूर दी जाती है, ठीक है। देखिए पढ़ाने के लिए हर कोई पढ़ा देगा, क्योंकि सभी ने एक तरीके से क्वालिफाई, सभी के सभी बच्चे क्वालिफाइड है, लेकिन उसमें देखा जाता है स्किल, ठीक है, टीचिंग स्किल देखी जाती है कि आपके पढ़ाने का तरीका कैसा है, बच्चे तक आपकी बातें किस प्रकार से पहुंच रही हैं, ठीक है। तो आपको अपने आप में टीचिंग स्किल डेवलपमेंट करने की आवश्यकता है, जो कि आपको इस तरीके से टाइम वेस्ट करने के बिल्कुल नहीं प्राप्त होने वाला है, ठीक है। तो ये आपको बिल्कुल भी वेट नहीं करना है, मैं आपको पहले ही क्लियर कर दे रहा हूँ। रिजल्ट आपका बिल्कुल आ जाएगा, उसके लिए परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। बीएड बाहर हो चुका है, तो ये मान के चलिए कि आपके 50% आपके जो भीड़ थी वो कम हो गई है और बिल्कुल कट ऑफ आपके लो जाने वाले हैं। तो इस बात को लेकर के आप बिल्कुल भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। कट ऑफ से अगर आपके 5 से 6 नंबर अधिक बन जाते हैं आप थोड़ा सा अगर अच्छा परफॉर्म कर ले जाते हैं इंटरव्यू में तो आपसे अधिक नंबर पाने वाले बच्चे से भी पहले आपका सिलेक्शन होने वाला है, जो कि मैंने आपको पहले ही थोड़ा सा डिक्लेयर किया था, थोड़ा सा क्लियर करने का प्रयास किया था। तो इस समय के लिए, वर्तमान समय के लिए आपका जो प्राइमरी फोकस होना चाहिए वो इंटरव्यू होना चाहिए, ना कि रिजल्ट होना चाहिए। रिजल्ट आपका आ जाएगा, उसका वेट बिल्कुल ना करें, जब भी आना होगा आ जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं, देखिए मैंने आपको 70 और 30 का रेशियो समझाया था। ये एक रेशियो था जो कि मैंने आपको आपके रिटर्न और प्लस इंटरव्यू से रिलेटेड बताया था, जो कि मैं कमेंट में लिंक डाल दे रहा हूँ। जिन बच्चों ने देख लिया है बहुत अच्छी बात है, नहीं देखा तो आप जाकर प्लीज़ अभी देख लीजिए। अब बात करते हैं रिजल्ट को लेकर के। देखिए रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट को, रिजल्ट का वेट सब लोग कर रहे हैं बेसब्री से। सबसे पहले हम T G T P G T से स्टार्ट करते हैं और जो भी हमारे पी आर टी कैंडिडेट्स हैं उनके लिए भी, ठीक है। तो ये बात करें तो देखिए T G T P G T और पी आर टी के जो रिजल्ट्स हैं आपको लगभग कह सकते हो एक दो दिन के गैप में ही देखने को मिलेगा, यानी साथ में ही दोनों के रिजल्ट्स आने वाले हैं, ये आप मान के चलिए, ठीक है। अब मैं ऐसा ही क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि रिजल्ट के ऊपर आपके बहुत सारे केसेस भी पेंडिंग हैं जो कि कहीं ना कहीं इफेक्ट कर रहे हैं, ये आप माने या ना माने, ठीक है। अभी आपकी एक सुनवाई है 11 सितंबर को केस की, थोड़ा सा स्ट्रांग केस है क्योंकि चीटिंग धोखाधड़ी से रिलेटेड है, तो इस बात को आपको नज़रअंदाज नहीं करना है, ठीक है। और फिलहाल के तो भी पेंडिंग है, 11 सितंबर को सुनवाई होने वाली है, देखते हैं क्या कुछ उसमें फैसला आता है, उसके बाद ही कुछ क्लियर होने वाला है, ठीक है। इसके अतिरिक्त दूसरा फैक्टर अगर जो बनता है, ठीक है, तो आप सभी को पता है कि जो आपका रिजल्ट है, ठीक है, वो आने से पहले आपके ट्रांसफ़र होते हैं, ठीक है। क्योंकि जो 2018 की बात करें, 2018 और 19 में, तो उस समय क्या हुआ था कि आपके जो ट्रांसफ़र थे, ठीक है, थोड़ा सा पहले हो गए थे, इसी वजह से आपको जो सिलेक्शन था वो बच्चों को थोड़ा सा पहले दिया गया था। तो उस समय थोड़ा सा लग रहा था कि सिलेक्शन बहुत जल्दी हो गया, ट्रांसफ़र वगैरह थोड़ा सा पहले हो गया था, ठीक है, यानी अर्ली हो गया था, इसी वजह से सिलेक्शन भी जल्दी से दे दिया गया। लेकिन अगर हम इस वर्ष की बात करें 2023 में, तो 2023 में ट्रांसफ़र भी काफ़ी ज़्यादा डिले हो गया, प्लस के के ऊपर बहुत सारे कोर्ट केस लगाए गए, जिसकी वजह से धीरे धीरे प्रोसीजर थोड़ा थोड़ा डिले होता चला गया, ठीक है। तो अभी की बात करें तो जो ट्रांसफ़र था वो आपके फरवरी मार्च के महीने तक हो जाना चाहिए था, क्योंकि अभी तक नहीं हुआ है, डिले हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा लेट हो चुका है। तो इसी वजह से आपकी जो वैकेंसी है उनको भी रोकी गई है। ये दो कारण आपके हैं, ठीक है। पहला ट्रांसफ़र था और दूसरा भी तो केस चल रहा है, कहीं ना कहीं है वो, ठीक है, आपको मानना पड़ेगा कि कहीं ना कहीं वो केस इफेक्ट कर रहा है आपके के को। फिलहाल के लिए मैं एक एक्सपेक्टेड डेट की अगर बात करूँ तो एक्सपेक्टेड डेट अगर केस का जो मामला है अगर उसमें किसी प्रकार से कोई भी आ, कह सकते हो कि रोक नहीं लगती है, तो ये मान के चलिए कि आपको सितंबर में रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे और सितंबर में ही आपके टीजीटी और पीजीटी दोनों कैंडिडेट और पीआरटी कैंडिडेट के लिए भी आपको आ जाएगा। जैसा कि आपने देखा था कि टीचर्स डे पे आपको एक कह सकते हो कि बड़ा उपहार दिया गया था। बड़ा उपहार क्या था कि आपकी थोड़ा बहुत एक्टिविटी दिखाए थे केवीएस ने, दिखा दिया कि देखिए हम एक्टिव हैं थोड़ा सा केवीएस की साइड पे, ठीक है। तो इस तरीके से हो सकता है कि आपकी भी ऑफिशियल साइट पे आपके रिजल्ट शीघ्र से शीघ्र आपको देखने को मिल जाए, ठीक है। फिलहाल के लिए आप मेरे चैनल से जुड़े हैं नहीं, प्लीज़ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, धन्यवाद।